देखिए, English में एक शब्द है आपका detachment, D E T A C H M E N T, detachment. तो इस वीडियो में Detachment का हिंदी और English में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। अपने आम बोलचाल में सेंटेंसेस में हम किस तरह से Detachment को शब्द यूज करते हैं उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, Detachment जो अटैचमेंट का अपोजिट है, एंटोनिम है। अटैचमेंट का मतलब होता है लगाव और Detachment का मतलब होता है अलगाव, मतलब नो इंटरेस्ट। तो द एक्शन और प्रोसेस ऑफ डिटैचिंग और सेपरेशन इज कॉल्ड Detachment. मतलब अलग होने का भाव, अलगाव होने का भाव को हम Detachment बोलते हैं। तो हिंदी में अर्थ हुआ अलगाव, जुदाई, वियोग, निर्लिप्त, जो मतलब के लिप्त नहीं है। और इसका दूसरा मीनिंग आता है मुख्य दल से अलग सैनिकों की टुकड़ी जिसे खास काम के लिए नियुक्त किया गया हो, उसको भी हम Detachment बोलते हैं। English में इसके Synonyms आते हैं डिसइंटरेस्ट, जिसमें इंटरेस्ट ना हो, disconnection, separation, breakup, aloofness, task force, मतलब वही सैनिकों की खास काम के लिए एक टुकड़ी। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं इस शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे I was watching the movie with detachment, मैं निर्लिप्त हो करके या निर्लिप्त भाव से फिल्म देख रहा था। Detachment का मतलब हुआ निर्लिप्त। दूसरा एग्जाम्पल है कि a detachment of soldiers was called to assist the police, मतलब पुलिस की सहायता के लिए सैनिकों की एक टुकड़ी बुलाई गई। तो Detachment का मतलब हुआ आपका अलगाव या सैनिकों की टुकड़ी।